किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड के फिनियो इंसेक्टिसाइड के बारे में बात करने वाले हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसके टेक्निकल से लेकर इसके कीमत तक पूरी डिटेल्स जानकारी देने वाला हूं। तो कृपया आप वीडियो को अंतिम तक देखें और पहले हम इसमें दिए गए टेक्निकल या फिर कंटेंट के बारे में जानते हैं। तो कोरोमंडल का जो फिनियो इंसेक्टिसाइड है, इसमें आपको कुल दो टेक्निकल देखने को मिलता है। इसमें आपको पहला टेक्निकल देखने को मिलता है Diafenthiuron 25% और उसके साथ इसमें आपको दूसरा टेक्निकल देखने को मिलता है Pyriproxyfen 5% SE। ये इंसेक्टिसाइड एक सस्पेंशन एमुल्सिफायर के फॉर्मुलेशन में आता है, मतलब एक लिक्विड के फॉर्मुलेशन में आता है। फिनियो पायराथ्रोइड और पायराडाइन समूह का एक मिश्रित ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड है, जो कि हमारे फसल पर एक से अधिक कीटों को एक ही साथ में नियंत्रित कर पाता है। अब हम इसमें दिए गए मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करेंगे। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड हमारे फसल पर मुख्यतः संपर्क और पेट क्रिया द्वारा कीटों को मारता है। इसमें जो पहला टेक्निकल दिया गया है Diafenthiuron 25%, तो Diafenthiuron कीटों के माइक्रोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा उत्पादक एंजाइम को पूरी तरह घटा देता है, जिससे क्या होता है कि कीट पूरी तरह लकवाग्रस्त मतलब पैरालाइज्ड हो जाता है और कुछ ही समय में वो जो कीट होता है वो मर जाता है। और इसमें जो दूसरा टेक्निकल दिया गया है Pyriproxyfen 5%, तो Pyriproxyfen एक आईजीआर कंपाउंड है। यहाँ पर आईजीआर का मतलब इंसेक्ट ग्रोथ रेगुलेटर है, मतलब Pyriproxyfen एक कीट विकास नियंत्रक है। Pyriproxyfen कीटों की शारीरिक प्रक्रियाओं की संख्या को कम करके टारगेट कीटों के वृद्धि और विकास को प्रभावी ढंग से कम करता है। Pyriproxyfen मादा कीड़ों में अंडे देने के लिए आवश्यक जुवेनाइल हार्मोन का उत्पादन को पूरी तरह बंद कर देता है, जिससे मादा कीट में अंडे देने की क्षमता पूरी तरह घट जाती है और मादा कीट अंडे नहीं दे पाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि हमारे फसल पर कीटों से आगे होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है। फिनियो इंसेक्टिसाइड में ट्रांसलामिनार गतिविधियां होती हैं, जिससे यह उपयोग के बाद पत्तियों के निचले हिस्सों में मौजूद रस चूसक कीटों को बहुत ही प्रभावी ढंग से नियंत्रित कर पाता है। फिनियो इंसेक्टिसाइड में क्विक नॉकडाउन इफेक्ट देखने को मिलता है, जिससे हम तुरंत प्रभाव कहते हैं। ये इंसेक्टिसाइड अपने तुरंत प्रभाव से वयस्क कीटों को तुरंत मार गिराने में पूरी तरह सक्षम है। फिनियो इंसेक्टिसाइड हमारे फसल पर लगने वाले सभी प्रकार के रस चूसक कीटों को उनकी सभी अवस्था में बहुत ही प्रभावी ढंग से नियंत्रित कर पाता है। फिनियो इंसेक्टिसाइड को हम आज प्रिवेंटिव मतलब कीटों के संक्रमण से पहले भी हम इसका छिड़काव कर सकते हैं और इसको आज क्यूरेटिव मतलब कीटों के संक्रमण के प्राथमिक अवस्था में अगर हम इसका छिड़काव करते हैं तो हमें इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। फिनियो इंसेक्टिसाइड उपयोग के बाद हमारे फसल पर अच्छा फाइटोटोनिक प्रभाव देखने को मिलता है, जिससे हमारा फसल हरा भरा दिखता है। अब हम इसके टैंक मिक्स के बारे में बात करेंगे। तो किसान भाइयों, फिनियो इंसेक्टिसाइड के अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसके साथ कोई एक नीम ऑयल का अगर मिलाकर छिड़काव करते हैं तो आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा आप इसके साथ आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले सभी प्रकार के कीटनाशक, फफूंदनाशक और प्लांट टॉनिक या फिर प्लांट हार्मोन का मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि फिनियो इंसेक्टिसाइड को हम हमारे फसल के किन किन चरणों में छिड़काव कर सकते हैं। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड को हम फसल के सभी चरणों में छिड़काव कर सकते हैं, जैसे कि नर्सरी का स्टेज हो गया या फिर फ्लावरिंग का स्टेज हो गया या फिर फ्रूटिंग का स्टेज हो गया। हम सभी चरणों में इसका छिड़काव कर सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। अब हम इसमें दिए गए रेन फास्टनेस मतलब बरसातीपन के बारे में बात करेंगे। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड में कुल तीन से चार घंटे का रेन फास्टनेस देखने को मिलता है। मतलब फिनियो इंसेक्टिसाइड उपयोग के तीन से चार घंटे के पश्चात अगर बारिश होती है तब भी हमको इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब हम इसके फसल उपयोग के बारे में बात करेंगे। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड को हम बैगन, टमाटर, भिंडी, करेला, मिर्च, बीन्स, बाजरा, लौकी, तरबूज, कपास, सोयाबीन, अरहर, चना और मटर के अलावा अन्य अन्य सभी प्रकार के फसलों में हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अब हम इसके कीटों के नियंत्रण के बारे में बात करेंगे। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड सभी प्रकार के फसलों में खास करके सफ़ेद मक्खी, एफिड्स, जैसिड्स और थ्रिप्स को नियंत्रित करता है और अगर कुछ मात्रा में माइट्स का भी संक्रमण हो तो उनको भी नियंत्रित करता है। अब हम इसके डोज के बारे में बात करेंगे। तो किसान भाइयों, इसके अच्छे रिजल्ट के लिए फिनियो इंसेक्टिसाइड को 40 से 50 एम एल प्रति 20 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें और प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में 400 से 500 एम एल मिलाकर छिड़काव करें। इससे आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और अगर बात करें इसके रिजल्ट टाइम के बारे में तो फिनियो इंसेक्टिसाइड का असर हमारे फसलों पर लगभग 10 से 15 दिन तक देखने को मिलता है। अब हम इसके प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो फिनियो इंसेक्टिसाइड का जो 500 एम एल का पैकिंग है वो आपको 1000 से 1100 रुपये के अंदर मिल जाता है।